Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज हम बात करेंगे कि हर कोई हम फील्ड में ट्रांसमीटर लगाएंगे तो उसकी Wiring control room तक कैसे की जाएगी, या फिर कोई हमें Wiring दी गई है तो उसको हम पढ़ते कैसे हैं। तो सबसे पहले ये मैंने एक ड्राइंग बनाई है, उसके अकॉर्डिंग ही चलेंगे। तो सबसे पहले प्रोसेस एरिया आएगा, तो यहाँ हमारा ट्रांसमीटर लगा हुआ होता है। उस ट्रांसमीटर के यहाँ आपको टैग डिफाइन करना है। यहाँ के बाद ये यहाँ से एक सिंगल पेयर केबल जाएगी जो आर्मर्ड केबल होगी और सील्डेड केबल होगी। तो ये मेरी कहाँ तक जाएगी, ये मेरी जंक्शन बॉक्स तक जाएगी। ये जंक्शन बॉक्स में गई। जंक्शन बॉक्स का यहाँ पे आपको जेबी नंबर डिफाइन करना है कि ये कौन सी जेबी में गई है और उसकी टीवी डिटेल, ये मेरी 1 2 पे गई है। तो 1 2 पे हमारी पेयर आएंगे और 3 पे हमारी सील्ड वाली केबल आएगी। तो ये मैंने 3 वाली अर्थिंग वाली केबल यहाँ पे दिखा दी है। फिर उसके बाद यहाँ से क्या होता है, यहाँ पे आपको पेयर नंबर भी मेंशन करना होता है। जो हमारी जेबी से आउट जाएगी वो 12 पेयर की केबल होती है। तो यहाँ पे कि आपका ये पेयर नंबर कौन सा है, जैसे मान लीजिए पेयर नंबर 1 है। तो अब क्या होगा, यहाँ से मेरी केबल गई, ये अब जाएगी हमारे मार्शलिंग कैबिनेट में। अब मार्शलिंग कैबिनेट में भी हम क्या करते हैं, पहले टीवी पर कनेक्ट करते हैं। तो हम क्या करते हैं कि टीवी ग्रुप बना देते हैं। जैसे मैंने मान लीजिए XY group बना दिया, तो अब XY group में जैसे 20 टीवी लगा दी हमने, तो XY का नंबर दे दिया यहाँ, जैसे XY 1 है। अब उसकी कौन सी वाली टीवी पे जा रही है, जैसे ये 1 और 2 पे गई, तो ये मेरी ये 1 एंड 2 पे कनेक्ट कर दी। और जो अर्थिंग वाली केबल थी, सील्डेड केबल, वो यहाँ पर पैनल अर्थ हो जाएगी, यहाँ पे अर्थ हो जाएगी वो, ठीक है। अब ये यहाँ पर आ गई टीवी पर। अब टीवी के बाद जाएगी हमारी एल्को बोर्ड पर। तो ये मेरा एल्को बोर्ड पे चली गई। यहाँ पे कौन से चैनल पे जा रही है वो हमने मेंशन कर दिया। अगर ये मार्शलिंग कैबिनेट के दोनों सेम कैबिनेट में आ रही है तो हम यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं कैबिनेट नंबर, नहीं तो यहाँ पर हमें अलग अलग कैबिनेट नंबर डिफाइन करना पड़ेगा कि ये इस कैबिनेट में, ये इस कैबिनेट में है। तो ये यहाँ पे आ गए। अब यहाँ से एक प्रीफेब केबल जाती है जो कि जाती है मेरे नेक्स्ट तक। तो ये प्रीफेब केबल यहाँ से गई। अब यहाँ पे भी क्या है, पहले डीसीएस का टैग क्या है वो डिफाइन करना है, लिखना है अपने को। यहाँ पे आईओ मॉड्यूल नंबर कौन सा है वो लिखना है, नोड लोकेशन क्या है वो लिखनी है, नोड नंबर कौन सा है, स्लॉट नंबर कौन सा है, चैनल नंबर कौन सा है और आईओ टाइप कौन सा है। जैसे ये ट्रांसमीटर है तो ये एआई है। तो ये चीज हमें यहाँ पे मेंशन करनी है। तो ये इस तरह से ये हमारी पूरी एक लूप हो गया, जो एआई लूप हो गया। यहाँ पे आपको डीसीएस का सिस्टम कैबिनेट नंबर भी डालना है कि ये कौन से कैबिनेट में लगी हुई है, और यहाँ स्टेशन डालना है कि ये स्टेशन 1 में है या 2 में है या 3 में है।
तो ये हो गया हमारा AI loop. अब ऐसे ही सेम क्या होता है, AO loop होता है, बस उसमें क्या होता है यहाँ पे IO type change हो जाता है और यहाँ AO वाला कार्ड लग जाता है। तो ये मेरा AO type हो गया। यहाँ भी आपको DCS का टैग मेंशन करना है, फिर एल्को वोल्ट पे आएगा, फिर एल्को वोल्ट से ये TB group पे आएगा, TB group पे आया। अब मान लीजिए इसी का AO है तो ये अब उससे नीचे ही ले लेंगे, 3 4 पे ले लिया मैंने, ठीक है। जैसे 1 2 पे हमने AI signal लिया तो 3 4 पे हमने AO signal ले लिया। अब इसके बाद ये JV में जाएगा, अब उसी JV में हम ले जाएंगे इसको भी, फिर ये ले गए। फिर यहाँ 1 2 3 में हमारे AI signal है तो 4 5 6 में हम AO signal ले लेंगे, ये हमने यहाँ से ले लिया। फिर यहाँ से एक सिंगल पेयर केबल जाएगी जो कि हमारे वाल तक जाएगी। तो ये इस तरह से हमारा पूरा लूप बनता है। तो ये हमारा AIO का लूप पूरा हो गया। अगली वीडियो में हम बताएंगे कि RTD और थर्मोकपल का लूप कैसे करते हैं। और आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe our YouTube channel.